वेलकम टू अमम लाव चैनल आज का मारा वीडियो है कि छुवारे खाने से क्या-क्या फाइदे होते हैं मैं आपको इस वीडियो में बाउन पताऊंगी क्योंकि छुवारे हैं वहां हमारे लिए बहुत फाइदे बन होते हैं तो इनको जरूर खाना चाहिए सर्दी में ज्यादा फाइदे बन होता है इनको खाना तो मैं आपको कुलाज साथ फाइदे बताऊंगी कि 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 जो में फाइदे बन होते हैं सुबह शाम् तीन छुवारे खाकर बाद में गरम पानी पीन्ने से कब्स दूर होती है, जिनको कप्स की प्रोब्लम होती है और अगर चुवारे घाती हैंar लुद प्राने घाउ के लिए खजुर की गुटली Baham बना लीजे गाउं पर इस बसन को लगाने से आपके गाऊ है वह भर जाते हैं तो देखा अपने घाऊं को बहने के लिए भी एक एक है तो इसके बसन में बहुत फाइदेमन होती है गाऊं के लिए तो पुरानी घाऊ है ठीक नहीं हो रहे हैं तो इनको ऐसे इस से ठीक हो उनकों diff export दोट नचीज से हमें नाय City आप दावार को श्रमांट मिलने था पिसलों आप उनकी आड़ारी प्यास सुद्सक्रेइं दोट नाया स्वीन था निवी आप आ नते आच टाव मार क्ली मैं कि लिक्णि नैक्स चुमारी कि अम यह धिर केاش केल्चियम की कमी से होने वाले रोग जैसे दातों की कमजूरी हड्डियों का गलना इत्यादित रूख जाते हैं तो आपको अगर कैल्चियम की कमी है तो छुमारे काकर गरम दूद पी यह सर्दियों में ज्यादा अच्छा रहेंगा आपके लिए खाना नेच्ट है महीलाओं की मासिक धर्म में छुमारे फाइदेवन होते हैं कि छुमारे खाने से मासिक धर्म है वो खुल कर आता है और कमर दर्द में भी लाब मिलता है जिनको ज़्यादा कमर दर्द मिलता है कमर दर्द होता है या फिर जो ब्लेडिंग है वो खुल कर नहीं आती तो इसमें जरूर लाब करेंगे तो नेक्स है खजूर की गुटली का शूर्मा आंखों में डालने से आंखों के रोग दूर हो इसका काजल बनाकर आंकों में डालें इससे आपको फाइदा मिलेगा नेक्स्ट है चुहारों को घी में भूनकर दिन में दो तीन बार सेवन करने चे आपको खासी छीख चुखाम और बलगम से राहत मिलती है तो जिनको खासी की प्रोब्लम होती है वो भी इसका घी में भूनकर इसका सेवन करकते हैं तो देखाने आपके कितने फाइदे मैं इसके साथ फाइदे मैंने आपको बताए हैं जो नौर्मल हमारी लाइफ में होते हैं तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हो मुझे कमेंड बॉक्स में बताएए मिलते हूँ आपको ऐसे ही नेक्ट वीडियो के साथ तब तक है ले बाई फ्रेंड्स